हे गाइस, आज मैं आपके लिए multiplication की ट्रिक नंबर थर्ड लेकर आई हूँ, जिसमें हम मिक्स्ड टर्म की multiplication करेंगे, यानी कि एक हंड्रेड से ज़्यादा और एक हंड्रेड से कम। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम देखेंगे कि ये टर्म हंड्रेड से कितनी कम है और कितनी ज़्यादा है, यानी कि 98 कितनी कम है, माइनस टू, एंड 102 कितनी ज़्यादा है, प्लस टू। तो 98 में प्लस टू कर दीजिए या फिर 102 में माइनस टू कर दीजिए, आंसर एक ही आएगा, 100। अब हम जैसे कि मिक्स टर्म की multiplication कर रहे हैं तो इसमें हमें क्या करना है कि टू ज़ीरोज़ और ऐड कर देनी है। तो अब क्या करेंगे, इन दोनों की multiplication कितनी आएगी, 4, वो इसमें से माइनस कर देंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। इस वजह से हम नेक्स्ट करते हैं। 96 कितना कम है 100 से, माइनस फोर, वन ज़ीरो फाइव कितना ज़्यादा है, प्लस फाइव। अब इन, अ, 96 में प्लस फाइव कर दीजिए या 105 में माइनस फोर कर दीजिए, आंसर आएगा 101। इन दोनों की multiplication फाइव फोर का ट्वेंटी, वो इसमें से माइनस कर देंगे तो हमारे पास आंसर आएगा। तो इस वजह से हम मिक्स टर्म की multiplication को सॉल्व कर सकते हैं। अब 94 इंटू वन ज़ीरो फाइव की multiplication आप सॉल्व करके कमेंट कर दीजिए। Thank you.